बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। बेवजह घर से निकलने की जरूरत क्या है, मौत से आँख मिलाने की जरूरत क्या है? सबको मालूम है बाहर की हवा है कातिल, यूँ ही कातिल से उलझने की जरूरत क्या है? जिंदगी एक नियामत है, इसे संभाल के रख, कब्र गाहों को सजाने की जरूरत क्या है? दिल बहलानों के लिए घर में बजे हैं काफी, यूँ ही गलियों में भटकने की जरूरत क्या है?
आप ही की तरह एक आम नागरिक हूँ। मैं आपसे अपील कर रही हूँ, मुझे जगह जगह से वीडियो देखने को मिल रहे हैं कि लोग प्रशासन के द्वारा लगाया गया कर्फ्यू और लॉकडाउन की इम्पोर्टेंस नहीं समझ रहे हैं। आप ये समझिए कि आपके देश के प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने यदि लॉकडाउन 21 दिन के लिए बोला है तो किस कारण बोला है? उन्हें आपकी जान की चिंता है, आपकी जान सुरक्षित आपके घर में है। आप एक दिन सब्जी लेने जा रहे हैं लेकिन आपको ये नहीं पता है कि वो सब्जी आपको कितनी भारी पड़ जाएगी, वो दूध आपको कितना भारी पड़ जाएगा। आप कृपया करके अपने घर की चौखट से बाहर नहीं निकलिए, नहीं निकलिए, नहीं निकलिए। आप किसी और को देखते हैं कि वो निकल रहा है तो उसको निकलने दीजिए, पर आप इस बात को यदि समझ गए कि आपकी जान सुरक्षित आपके घर के अंदर है तो एक बहुत बड़ी जीत होगी, क्योंकि इस वक्त जो घर से बाहर गया उसकी जान जोखिम में है। और इसको सिंपल एग्जाम्पल से मैं समझाती हूँ कि जिस तरह एक हीरे का सेट होता है, क्या आप उसको सब्जी की दुकान पर रख कर आते हैं? नहीं रख कर आते हैं ना, क्योंकि आपके लिए वो कीमती है। तो आपकी जान इस वक्त उसी तरह है। आप यदि सब्जी की दुकान पर गए और कोई संक्रमित व्यक्ति वहाँ खड़ा मिला तो आपको वो संक्रमण लग जाएगा, और आपको लगा तो आपके परिवार को लगा, आपके परिवार को लगा तो हो सकता है आपके मोहल्ले को लगा, आपके मोहल्ले को लगा तो आपके शहर को लगा, आपके शहर को लगा तो आपके देश को लगा। हम अपने देश को यदि प्यार करते हैं तो क्या हम 21 दिन अपने घरों में नहीं बैठ सकते? क्या हम बिना सब्जी के जी नहीं सकते? क्या हम बिना दूध के रह नहीं सकते हैं? हम यदि 21 दिन तक जिरावन रोटी, अचार रोटी, पानी रोटी खा लेंगे तो क्या जाएगा? पेट पे कपड़ा बांधकर सो जाओ, भूख लग रही है तो, पर घर से बाहर मत निकलो। आप एक सड़क पर जी रहे जीव से सीखिए जो भूखा प्यासा रहता है पर कुछ नहीं छीनने आता है। उसे पता है कि वो यदि आपके घर के अंदर आया और उसने आपके घर से भोजन लेकर गया तो उसकी जान खतरे में है। इसीलिए सड़क का कुत्ता किसी के घर के अंदर नहीं आता है, क्योंकि उसे पता है कि आपके घर के अंदर आकर के यदि उसने भोजन लिया तो उसकी जान खतरे में है। सिमिलरली आप घर से बाहर जाएँगे और सब्जी दूध लेंगे और भीड़ में खड़े होंगे तो आपकी जान खतरे में है।
आप सिर्फ इतना करिए कि अपने घर के बाहर दो पानी के दो बर्तन रख दीजिए, पात्र, एक पात्र में भोजन, एक पात्र में पानी, और किसी बेजुबान जीव की दुआ कमा लीजिए। बाकी प्रशासन संभाल लेगा। प्रशासन आपके घर पे कैसे दवाई भिजवानी है, कैसे दूध भिजवाना है, कैसे सब्जी भिजवानी है, उस पर रात दिन 24 घंटे काम कर रहा है। और किसी कारण आपके घर पर सब्जी, दूध, दवाई नहीं आ पाती है तो आप प्रशासन की हेल्पलेसनेस समझिए। आखिर वो भी इंसान है, उनसे भी गलती हो सकती है। तो पेट पर कपड़ा बांध कर सो जाना मेरे दोस्त, पर घर से बाहर मत निकलना, मत निकलना, मत निकलना।
रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। रायसेन में शराब दुकान खुली होने से लॉकडाउन बेअसर, जहां एक और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर पूरा भारत देश लॉकडाउन कर दिया गया है, वहीं दूसरी ओर रायसेन जिले की बाड़ी, बरेली, बेगमगंज सहित कई शराब दुकानें निरंतर प्रथम दिन से ही खुल रही हैं। इस विषय में कलेक्टर महोदय को अवगत कराने पर कहा गया, उनका कहना है इस संबंध में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, मेरे पास कोई आदेश नहीं है, आप सरकार से बात करें। रायसेन जिले में शराब की दुकान खुली होने की वजह से लॉकडाउन का पालन नहीं हो पा रहा। भारी संख्या में शराब दुकानों पर लोगों का आना जाना लगा रहता है। रायसेन से हमारे संवाददाता शरद।